एक गाउम में एहम साइकल पर कच्छा बादाम यानि कच्छी मुफली बेच रहा होता है। पंगाली में मुफली को बादाम बोलते हैं। एक दिन एहम गाना गाता हुआ कच्छा बादाम बेच रहा होता है। कच्चा बदाम खा लो कच्चा बदाम जो कोई खावे, एनर्जी से पावे टाइम पस की चीज है, जिससे थंड नज़ दीक न आवे, कच्चा बदाम खा लो कच्चा बदाम अभी बहुत सारे बच्चे एहम के पास आ जाते हैं अंकल मेरे पास तो पैसे नहीं है कोई बात नहीं बच्चो अगर तुमारे घर पर प्लास्टिक रद्धी खराब मोवाइल हो तो उसके बदले भी मैं तुम्हें बादाम दे दूँगा तबी बच्चे अपने अपने घर जाते हैं और कबरा निकाल कर एहम को दे देते हैं लो अंकल बादाम दे दो और वो गाना भी सुना दो एहम कबरा लेकर बादाम दे देता है और गाना भी सुना देता है फिर एहम अपने गाउं वापस लोट रहा होता है तब ही जंगल में उसे किसी की रोने की आवाज आती ये आवाज तो पेड़ की पीछे से आ रहा है वे पेड़ की पास जाता है तो वाँ एक बच्चा रो रहा होता है मुझे भूग लगी है लो भाई ये थोड़े से कच्चे बादाम है ये खा लोगा मुझे बादाम नहीं बादाम बाला चलिए हाँ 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 है वे हम उसकी तरफ जैसे ही देखता है और महा से अपनी साइकल छोड भागने लगता है तबी वे बच्चा उसे पकड़ लेता है और उसे मालकर उसको खुन पी लेता है फिर वो उसके शरीर में प्रविश्क कर जाता है अब मैं बादाम बेच कर लोगों को खाओंगा दूसरे दिन अहम बादाम बेचने निकल जाता है कच्चा बादाम खालो कच्चा बादाम कच्चा बादाम खालो कच्चा बादाम अरे अंकल आज इतना बेसुरा क्यों का रही हो आज मेरा गलो खराब है अच्चा लाओ मुझे बादाम दो हाँ बेटा क्यों नहीं पर तुमें मेरे साथ जंगल में चलना होगा अहम उसे जंगर ले जाकर उसका खुन पी लेता है फिर गाउं में एहम रोज किसना किसी को मार कर उनका खुन पिया करता था तरह सब देखा सब गाउं वाले परिशान थे आखिर कौन खुन पी रहा है एक दिन एहम अपनी भूख मिटाने निकलता है और एक घर में कुंडी बजाता है तब ही उस घर से गोपी निकलती है बादाम केंसे दिये तब ही एहम उसको धका देकर कमरे में ले आता है और जैसे ही उसका खुन पीने उसके पास जाता है तो उसकी गले में राम जी को लॉकेट होता है और वो लॉकेट एहम के लग जाता है तब ही वो बच्च सब मिलकर जबूत का खात्मा कर देते हैं